नमस्कार आप देख रहे हैं दिबाउस न्यूज और मैं हूँ सर्फराज अलम सहर सा पुलिस को एक बार फिर बड़ी कामियाबी हासिल हुई है जहां लूट पार्ट करने वाले आठ अपराधी को जो है गिरफतार किया गया है यह अपराधी अक्सर जो है चलते रहागिरों क साथ जो है लूट पार्ट करते थे और इसे में पुलिस ने उसने धर्द बोच लिया है सदर्थानाशेतर के संत नगर इस्तित एक लॉट सीन की गिरफतारी की गई है पहले वो तमाम तस्वीरे आप देखे जहां एस पी लेपेश सींग अपने काड़ियाले में प्रेश कॉन्फरेंस कर मामले का खुलासा करती हुई नजर आ रही है और अपरादी के पास से हत्यार भी बरामत किये गहे है लूट की बाईक और लूटी गई ओंवाइल भी बरामत किया गया है एक देसी पिश्टल, एक देसी कट्टा, एक पिश्टल और चार्ट जुन्दा करतुस, एक मोवाइल और एक लूटी हुई बाइक भी बढ़ामत की गई है, पहले स्पी लेपी सिंग क्या कुछ कहती है, पहले उनकी बातों को सुनी है। पुलीस पहुची तो फिर वो लोग इधार भागने लगे, खादेड करके आठ अपरादियों को पकड़ा गया है, आठो का अपरादी के तिहास है, चार वो समें सिसहरसा के हैं और चार सुपोल के हैं, इसमें मुख्य जो है, वो है मुहम्मद हैदर, टीपू सुल्तान, मुह यह सुपोल जलाके हैं, इनके पास से लूटी हुई उजली अपाचे जो करीब आठ तारिक को लूटा गया था, वो बरामत किया गया है, एक पिस्टिल, एक देशी कट्टा, चार कार्थूस और एक मुबाईल जो की लूटा गया था, एक एप्रिल को, यह जो गैंग है, य इस तरीकी लूट और शंते की घटनाओं को अंजाम देता रहा है, आठो पराधियों की जाने से इस तरीकी घटनाओं को विराम लगेगा, इस पिसिंग क्या कुछ कहती हुई नजर आ रही है, अक्सर यह सभी अपराधि जो है, सरक पर चलते रहगीरों के साथ जो है, लू लूट की घटना को अंजाम देते थे, तो कहीं न कहीं सदर्थानी की पुलीस के लिए बड़ी काम्याबी है, और बड़ी काम्याबी हासिल हुई है, सदर्थाना अध्यक सुधाकर कुमार द्वारा की गई है, छापे मारी के दौरान यह काम्याबी हासिल की गई है